दर्शन देना प्राण प्यारे, नंद लाला मेरे नैनों के प्यारे, दीना नाथ दयाल सकल गुण, नवल किशोर सुंदर मुख वाले। यशोदा के घर लल्ला माखन चोर है आयो रे, शुभ घड़ी है देखो आई, गोकुल में खुशियां छाई रे। जन्मे हैं कृष्ण कन्हैया, नंद बाबा फूले न समायो रे। आप सभी को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। हिंदू धर्म में श्री कृष्ण जन्माष्टमी के पर्व का विशेष महत्व है और श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व हर साल भाद्रपद महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार भगवान श्री कृष्ण का जन्म अष्टमी तिथि, रोहिणी नक्षत्र, लग्न वृषभ राशि और बुधवार की मध्यरात्रि को मथुरा के कारागार में हुआ था। इस दिन को लोग बड़ी धूमधाम से मनाते हैं और उपवास करते हैं। रात के समय बाल गोपाल जी का जन्म होने के बाद विधिवत रूप से पूजा अर्चना करते हैं। मथुरा, वृंदावन समेत पूरे विश्व में इस पर्व को बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। तो चलिए आपको बताते हैं साल 2024 में श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व कब है, इस दिन कौन-कौन से शुभ योग रहने वाले हैं, कृष्ण जन्माष्टमी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और व्रत का पारणा आप कब कर सकते हैं। साल 2024 में जन्माष्टमी का पर्व इस बार जयंती योग में मनाया जाएगा। जयंती योग में जन्माष्टमी का व्रत करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है और भगवान श्री कृष्ण के आशीर्वाद से सभी सुख और समृद्धि की भी प्राप्ति होती है। कहते हैं कि जो भी व्यक्ति इस योग में जन्माष्टमी का व्रत रखते हैं उनको मृत्यु के बाद वैकुंठ धाम में निवास मिलता है। इस बार सभी गृहस्थजन और वैष्णव संप्रदाय के लोग एक ही दिन श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व मनाएंगे। अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी 26 अगस्त सोमवार को सुबह तीन बजकर उनतालीस मिनट से और अष्टमी तिथि का समापन होगा 27 अगस्त मंगलवार को सुबह दो बजकर उन्नीस मिनट पर। इसलिए इस बार 26 अगस्त सोमवार के दिन ही श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व और कालाष्टमी का पर्व मनाया जाएगा। 27 अगस्त 2024 मंगलवार के दिन दही हांडी का पर्व रहेगा और इस दिन रोहिणी व्रत भी रखा जाता है। अब बात करते हैं इस दिन रहने वाले मुहूर्तों के बारे में। 26 अगस्त सोमवार को सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर छियालीस मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर चौंतीस मिनट से पाँच बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से बारह बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। अमृत काल दोपहर एक बजकर छत्तीस मिनट से तीन बजकर नौ मिनट तक रहेगा और राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक रहने वाला है। जन्माष्टमी के दिन रोहिणी नक्षत्र प्रारंभ होगा 26 अगस्त सोमवार को दोपहर तीन बजकर पचपन मिनट से। इससे पहले तक कृत्तिका नक्षत्र रहेगा और रोहिणी नक्षत्र की समाप्ति होगी 27 अगस्त मंगलवार को दोपहर तीन बजकर अड़तीस मिनट पर।
जन्माष्टमी पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा 26 अगस्त सोमवार को रात 12 बजे से लेकर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। जन्माष्टमी की जो विशेष पूजा अर्चना होती है वो इसी शुभ मुहूर्त में की जाती है और इस समय पूजा करने के बाद व्रत का पारणा कर लिया जाता है। बहुत से लोग मध्यरात्रि में व्रत का पारणा करते हैं तो कुछ लोग अगले दिन सुबह सूर्योदय के बाद व्रत का पारणा करते हैं। तो जो लोग अगले दिन व्रत का पारणा करते हैं, उपवास खोलते हैं, उन्हें सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से ग्यारह बजे के बीच में व्रत खोल लेना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण मथुरा नगरी में देवकी और उनके पति वासुदेव के आठवें पुत्र के रूप में अवतरित हुए थे। मान्यता है कि जो भी व्यक्ति श्री कृष्ण जन्माष्टमी का उपवास करते हैं, विधि विधान के साथ पूजा करते हैं, उनके सभी कष्ट और परेशानियां दूर हो जाती हैं। जिनके घर पर कान्हा जी की मूर्ति नहीं है या जो लोग भी लड्डू गोपाल जी को अपने घर पर लाना चाहते हैं, वो आज की इस शुभ घड़ी पर अपने घर पर लड्डू गोपाल जी को लाकर उनकी सेवा कर सकते हैं। अगर इस दिन सच्चे मन से भगवान कृष्ण से संतान प्राप्ति के लिए विनती की जाए तो भगवान की कृपा से उनकी ही तरह सुंदर और स्वस्थ पुत्र की भी प्राप्ति होती है। इस कामना के लिए आपको संतान गोपाल मंत्र का जाप करना चाहिए, जो कि इस प्रकार है। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लों देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपते देहि मे तनयम कृष्णम त्वामहं शरणं गतः। लंबे समय तक संतान गोपाल मंत्र का जाप करने से भक्तों को सुंदर और बुद्धिमान संतान की प्राप्ति होती है। जिन भी माताओं को गर्भधारण करने में बहुत ज़्यादा समस्याएं आ रही हों या फिर गर्भावस्था में ही जो महिलाएं अपने शिशु को खो देती हैं, उनके लिए श्री कृष्ण जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर इस मंत्र का जाप करना बहुत ही उपयोगी होता है। इससे उन्हें स्वस्थ शिशु की प्राप्ति होगी। ये थी आज की वीडियो। इस बारे में और अधिक जानने के लिए हमारे चैनल पर अगली वीडियो का इंतजार जरूर कीजिएगा।